जोहार एंड नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel S4G Study4Goals पे मैं सुभाष वर्मा आप सभी लोग का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सहायक आचार्य 1 टू 5 सहित अन्य 10+2 एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए महेश गोलवार सर के एक बहुत ही बेहतरीन लेख जिसका शीर्षक है उड़ीस महात्म, न सिर्फ इस लेख को हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे बल्कि इससे संबंधित अति महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर भी देखेंगे। तो आइए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। अब दोस्तों इस वीडियो सेशन को हम शुरू करें उससे पहले मैं Study4Goals App से संबंधित कुछ बेहतरीन बातें बता दूं। तो दोस्तों Study4Goals App पे सहायक आचार्य 1 टू 5 को टारगेट करते हुए Study4Goals App पे सफलता का बंडल नामक एक कोर्स अवेलेबल है मात्र 299 रुपया में। इस कोर्स में आपको क्या मिलता है, तो इस कोर्स में आपको दोस्तों पेपर 1 के 5 मॉक टेस्ट मिलते हैं, जिसमें 5 हिंदी के मॉक टेस्ट, 5 खोरठा के मॉक टेस्ट होंगे। उसी प्रकार से पेपर 2 के जो है, पेपर 2 में आपको खोरठा के 15 मॉक टेस्ट मिलेंगे जो 15 अपडेट कर दिए गए। इसी तरह पेपर 3 के भी 15 मॉक टेस्ट मिलेंगे, दो दो सौ प्रश्न वाले। I hope कि आप सिलेबस से अवगत होंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको इसी कोर्स में प्रीवियस ईयर पेपर भी मिलेंगे। और प्रीवियस ईयर की बात करूँ तो 3 मई 2024 तक के पेपर इसमें ऐड कर दिए गए हैं। सारी चीज़ें आपको कहाँ मिलेंगी, तो ये सारी चीज़ें आपको Study4Goals App पे मिलेंगी। आप प्ले स्टोर पे सर्च करिए Study4Goals App, आपको वहाँ हमारी ऐप मिल जाएगी। अन्यथा आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको हमारे Telegram और ऐप का लिंक मिल जाएगा, जिसके माध्यम से आप हमारे ऐप और Telegram ग्रुप तक पहुँच सकते हैं। अब आइए इस लेख को हम पढ़ना शुरू करते हैं। अब दोस्तों इस लेख को हम पढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं कि चूंकि इस लेख को महेश गोलवार सर ने लिखा है, तो महेश गोलवार सर से संबंधित कुछ बेसिक जानकारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे, जैसे में क्या इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले आप देखिए कि महेश गोलवार सर का जो जन्म है 1 फरवरी 1911 को गोला में हुआ था। ठीक है, गोला वर्तमान रामगढ़ जिले में है। उसके बाद इनसे संबंधित कुछ अन्य जानकारियाँ यहाँ पे दी गई, स्क्रीनशॉट करके आप पढ़ लीजिएगा। यह कहाँ कहाँ जॉब किए वह बताया गया। इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है, तो इंपॉर्टेंट यह है कि 1947 में गोला हाई स्कूल अपन निंगरौती नौकरी करला, यानी कि 1947 में यह गोला हाई स्कूल से रिटायर हुए, यही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि गोलवार जी मूल रूप से कवि हथ। ठीक है, मूल रूप से महेश गोलवार सर कवि थे। उसके बाद उन्नीस सौ सत्तावन में दामोदर उत्पत्ति कथा नामक हिंदी काव्य प्रकाशित होले। इनकर हिंदी काव्य, इनका हिंदी काव्य उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ था, जिनका नाम था दामोदर उत्पत्ति कथा। उसी प्रकार से इंपॉर्टेंट आपके लिए कि इनकी मृत्यु कब हुई, तो इनकी मृत्यु 3 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे, छियानवे को हुआ। तो यह कुछ बेसिक जानकारी थी, बाकी इसको स्क्रीनशॉट करके आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या है, उड़ीस महात्म लेख आ गया। अब दोस्तों उड़ीस महात्म लेख के बारे में यहाँ आपको क्या बताया गया कि उड़ीस महात्म जो लेख है, ठीक है, देखिए यह मिस टाइप है, उड़ीस महात्म है या उड़ीस, देखिए उड़ीसा महात्म है या उड़ीस महात्म होगा। ठीक है, अब देखिए यह जो उड़ीस महात्म है यह हांसी जार फिंगाटिक संगे एको ज्ञानिक रचना है।
अर्थात यह जो उड़ीस महात्म है यह व्यंग्यात्मक हास्य लेख के साथ साथ एक प्रेरक प्रसंग यानी कि नॉलेजफुल ज्ञान की रचना है, जिससे आपको न सिर्फ इस लेख में यह समझ में आएगा कि किस प्रकार से आपको सोचने की क्षमता बढ़ेगी, बल्कि इस लेख में आप यह भी देख पाओगे कि कितनी बेहतरीन तरीके से कोई लेखक कितने छोटी से छोटी चीज़ को कितनी बड़ी से बड़ी चीज़ से जोड़ के आपके समझ प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आइए देर न करते हुए इस लेख को हम शुरू करते हैं। प्रत्येक वीडियो की तरह या प्रत्येक क्लास की तरह सबसे पहले हम इसके शीर्षक को समझेंगे कि आखिर में इस शीर्षक का अर्थ क्या होता है। तो अगर हम अलग अलग करें, उड़ीस को अलग और महात्म को अलग करें, तो उड़ीस से शायद आप अवगत होंगे, खटमल होता है उड़ीस का अर्थ, ठीक है। उड़ीस खटमल को जो है खोरठा भाषा में उड़ीस कहा जाता है। खटमल से आप सभी अवगत होंगे, बचपन में आपने गांव मचिया, गांव में खाटी मचिया में देखा होगा। और शहरी बच्चे इसे जो है बेड बग्स के नाम से जानते हैं। मैं लिख देता हूँ, बेड बग्स के नाम से शहरी बच्चे इसे जानते हैं उड़ीस को। उसी प्रकार से अगर हम महात्म का अर्थ समझने की कोशिश करें महात्म का, तो इसका अर्थ होगा महिमा, महानता या बड़ाई। अर्थात इस जो लेख में है, इस लेख में उड़ीस के यानी कि खटमल का, बेड बग्स का जो है महानता दर्शाया गया है, महानता बताया गया है व्यंग्यात्मक रूप से, ठीक है। चलिए अब देर देर न करते हुए लाइन बाय लाइन इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो पहला पैराग्राफ इस प्रकार से शुरू हो रहा है कि ऐसन कोनो आदमी और कोनो घर नखे जेकर उड़ीस से पाला न पड़ल है, और जहाँ उड़ीस नखे एकर कुछ अजगुत कारगुनी के बखान हियाँ करे जाओ, ठीक है। यहाँ पे लेखक बता रहे हैं कि ऐसा कोई घर नहीं। देखिए कितना पहले की रचना हो सकती है, आप इसी से अंदाज़ा लगाएं कि 3 अगस्त 1996 को तो इनकी मृत्यु हो गई थी, तो कितने पहले की रचना होगी, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं उस वक्त की बात करें, उस वक्त आप ग्रामीण परिवेश, परिवेश को एक बार सोचिए या शहरी परिवेश को या जीवन यापन को सोचिए, ठीक है। आ, देखिए उस वक्त कितनी चीज़ें बदल गई थी। हालांकि आजकल इंटरनेट के युग में चीज़ें बहुत रैपिडली स्पीड में पिछले 10 सालों में बदल गई, लेकिन स्थितियाँ आज से 10 साल पहले ऐसी नहीं थी। और यह तो आज से 20 साल 30 साल पहले की बात है, जब अपनी स्मृति में वो जाके इसको लिखे होंगे, ठीक है। देखिए ऐसन कोनो आदमी और कोनो घर नहीं, ऐसा कोई आदमी या कोई घर नहीं है जेकर उड़ीसा से पाला ना पड़ा, जिसका उड़ीस से पाला नहीं पड़ा है, मतलब कि जिसका पाला, जिसका जो है फिर जिसने या जिसने खटमल को, जिसने बेडबग को फेस नहीं किया हो, ठीक है, या फिर जिसके घर में उड़ीस न रहा हो, एकर कुछ अजगुत कारगुनी के बखान हियाँ कर जाओ। और आज के इस लेख में जो है लेखक महेश गोलवार सर इसी उड़ीस, इसी खटमल का जो है कुछ कारगुनी का बखान करने जा रहे हैं। आइए साथ मिलके हम इसकी कारगुनी पढ़ते हैं। उड़ीस, देखिए हर जगह उड़ीसा लिख दिया गया है, ठीक है। देखिए बुक्स जो भी खास करके खोरठा गद्य पद्य संग्रह में बहुत सारा मिस्टेक है, बहुत सारे लेख में, ठीक है, या फिर कहानियों में, ठीक है। देखिए उड़ीस है तो छोटे गुण जीव, मकिन रेंग रूप तो जुकुर होवे के चाहिए, ठीक है, जरूर होवे के चाहिए। देखिए यहाँ पे बताया जाए कि उड़ीस तो छोटा जीव है, छोटा सा जीव है, लेकिन रंग रूप तो जरूर है चाहिए, परंतु छोटा जीव है फिर भी तो इसका रंग रूप तो होगा।
उड़ीस होवे छः गोड़वा, चेपटा, दू सूंड वाला, काला बादामी रंग ले, छोटे मोटे लंका टापू कर आकार के, ठीक है। अब उड़ीस का देखिए यहाँ पे बखान किया गया कि उस उड़ीस आखिर में दिखने में किस प्रकार का होता है। तो उड़ीस छः गोड़वा होता है, छः इसके समझिए एक प्रकार से पैर होते हैं, चपटा होता है, दो सूंड वाला होता है और काला बादामी रंग का होता है। थंबनेल अगर आपने इस वीडियो का देखा होगा तो वहाँ पे मैंने उड़ीस का फोटो डाला हुआ है। और इसका जो आकार होता है वह छोट मोट लंका टापू, अगर मतलब श्रीलंका के अगर आप मैप देखें, ठीक है, तो जिस प्रकार श्रीलंका का मैप होता है कि आगे पतला होता है पीछे मोटा होता है, इसी प्रकार से जो है उड़ीस का एक प्रकार से समझिए कि आकार होता है। वही लेखक कहना, कहने का प्रयास कर रहे हैं। एक देखिए यहाँ पे, यहाँ से शुरू हो गया कि लेखक कैसे कैसे को रिलेशन करता है, लेखकों की स्मृति शक्ति या छोटी छोटी चीज़ को कैसे बड़ी बड़ी चीज़ों से जोड़ते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए उड़ीस का आकार को सीधा श्रीलंका से जोड़ दी, देखिए तो यही लेखकों की खास बात होती है। एकर डेरा खटिया, मचिया, पलंग, बेंच, कुर्सी, केवाड़, चौखट, भीतर कोना, हुल, हेने तेने नुकायल रहे। अब देखिए उड़ीस जनरली कहाँ पे मिलता है यह बता रहे हैं, अभी साइज बता दिया, बता रहे कहाँ मिलता है। तो यह खटिया में, मचिया में, देखिए खटिया जो आज के बच्चे या फिर हालांकि अभी जो भी सहायक आचार्य की तैयारी कर रहे हैं वो अवगत होंगे पहले ज़माना से, ठीक है। तो खटिया आप सभी जानते हैं, मचिया छोटे खाटी को ही बोला जाता है, ठीक है। पलंग तो सभी अवगत है, बेंच से सभी अवगत है, कुर्सी सभी अवगत है, केवाड़ दरवाज़ा को बोला जाता है, डोर को, चौखट बोला जाता है, जो लकड़ी का दरवाज़ा होता है उसके चारों तरफ जो होता है उसको चौखट कहता है। नीचे समझिए चौखट पार कर जगह तो पैर तोड़ देंगे, आप सभी जानते हैं चौखट से। तो इसी प्रकार से जो भी इस प्रकार की चीज़ें होती हैं वहाँ पे समझिए कि आपको यह देखने को मिल जाएगा। कलकत्ता, बम्बई, मद्रास, दिल्ली, ढाका, कटक, रांची, कराची, रातू पतरातू, जबलपुर, नागपुर, चुनार कुनार, रोला गोला, पानागढ़, रामगढ़, चाहे शहर रहे बा गांव, कोनो ऐसा जगह न है जहां एकर बथान नहीं। यहाँ पे देखिए बहुत सारे जगहों का नाम दे दिया गया और सारे जगहों के नाम दे के बताया गया कि ऐसा कोई भी जगह नहीं है जहाँ इसका बखान नहीं है, जहाँ इसकी चर्चा नहीं है। आगे देखिए, आगे क्या बता रहा है, जा, जा रहा है कि शहर गांव के बात तो दूर, ये बाबू मैखाना, मुसाफिर खाना, गुसल खाना, बावर्ची खाना, जेल खाना और कते कहब पैखाना में हूँ हाजिर रहे। यहाँ पे बता रहे हैं कि यह जो उड़ीस है यह शहर का तो गांव और शहर की बात छोड़ो, यह जो है मैखाना यानी कि मदिरालय, दारू वारू जहाँ मिलता है वहाँ भी मिल जाए आपको। मुसाफिर खाना यानी कि गेस्ट हाउस, धर्मशाला में भी मिल जाएगा। गुसल खाना यानी कि स्नानागार, बाथरूम में भी मिल जाएगा। बावर्ची खाना किचन में भी मिल जाएगा। जेल खाना जेल में भी मिल जाएगा। और एक तरह से समझिए कि आपको पैखाना में भी, मतलब पैखाना रूम में, या मतलब समझिए कि छोड़िए कि बाथरूम में मिल जाएगा। ये कहने का मतलब इसका सेंस है कि हर जगह मिल जाएगा। चलिए दूसरे पैराग्राफ में अब आते हैं।
एकर स्वभाव ऐसन है कि आलो देख के तब पराए लागे है, मैंने के घोर अंधरिया देख के मैदान में जुट जाए। देखिए इसका स्वभाव ऐसा है कि दिन देख के तो भाग जाता है, लेकिन घोर अंधरिया देख के मैदान जुटे लागे हैं। मतलब जैसे अंधेरा देखता है या इसका मैदान में बाहर आ जाता है, मतलब इस हमला करने के लिए समझिए कि बाहर आ जाता है। रक्त बीज के धिया पुता और तामस प्रकृति के ई जीव राणा हमीर लेखे बड़ा हठी हुए है। देखिए एक लाइन, महज इस एक लाइन में कितनी सारी जानकारियाँ हैं। सबसे पहले तो ये जो रक्त बीज है ना दोस्तों, यह समझिए कि एक राक्षस है। हमारे हिंदू पौराणिक कहानियों में एक रक्त बीज एक राक्षस था, जिसका ऐसा मानना था कि इसका एक बूंद भी धरती पे गिर गया तो उससे बढ़ के बहुत हो जाता था, मतलब संख्या बढ़ाने वाला एक प्रकार का राक्षस था। तो इस रक्त बीज राक्षस का समझिए कि सगी संबंधी धिया पुता है। उसके बाद तामस, तामस प्रकृति में होता है, तामस में होता है दुष्ट। तो रक्त बीज के परिवार के जैसे या दुष्ट प्रवृत्ति के होने के साथ साथ राणा हमीर के जैसा हठी है। अब राणा हमीर कौन थे? तो राणा हमीर एक लौता व्यक्ति था जो मुस्लिमों के खिलाफ लड़ रहा था। यह राणा हमीर बेसिकली जो थे राजस्थान मेवाड़ के शासक थे। इन्हें जो है दोस्तों विषम घाटी पंचानन कहा जाता था, शेर कहा जाता था। सिसोदिया वंश के प्रथम शासक भी यही थे। और सबसे बड़ी बात की इन्होंने अपनी हट के दम पे ही चित्तौड़ पे विजय प्राप्त किया था। तो राणा हमीर के बारे में आप गूगल करके और अन्य जानकारी आप पढ़ सकते हैं, बाकी जितना याद था मैंने बता दिया। चलिए अब नेक्स्ट पैराग्राफ पे चलते हैं। आगे देखिए, मुदा एकर दोसर दोसर नामो है खटमल, मकतून, सैया कीट, छार, बग, हेनतेन। हेनतेन मीन्स ETC etcetera, ठीक है, इत्यादि। अब देखिए बोल रहे हैं परंतु इस खटमल का, इस उड़ीस का अन्य और भी नाम है, ठीक है। तो उड़ीस को और क्या नाम से जाता है हिंदी में? खटमल, मकतून, सैया कीट, छार, बग, हेनतेन, इतने सारे इसके नाम यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। वही बेड बग, बेड बग जो मैंने आपको बताया था, बेड बग, उसी ये वही यहाँ पे ये अंग्रेजी में भी लिख दिया है लेखक के द्वारा। उसके बाद क्या है कि ई जीव दिन भर अपन अड्डा के लुकायल रहे। यह जो जीव है यह दिन भर अपना अड्डा में नुकाल रहे। पहले बताया कि दिन में भाग जाता है, दिन भर अपना अड्डा में नुकाल रहता है, कहीं अंधेरा में छुपा रहता है। तनिको हल्ला गुला नहीं करे, थोड़ा सा भी हल्ला गुला नहीं करेगा, पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे दब रहा है। जैसन कर्फ्यू लागल रहे से आदमी साड़ा मार के घरे भीतर चुपचाप रहे तैसने। जैसे जब कर्फ्यू लगा रहता है तो कैसे व्यक्ति जो है स्थानीय मार के घर में कहीं छुप के चुपचाप बैठा रहता है, समझे, उसी प्रकार से जो है यह उड़ीस जो है दिन में छुप के बैठा हुआ रहता है। मैंने एक सूरज डूबलक की मोर्चा पर डट के रात भर आदमी के जूझे से, आदमी से जूझे के तैयारी करे लागल। परंतु जैसे ही सूर्य डूबता है, सूर्यास्त होता है, अंधेरा होता है, अपना मोर्चा पे निकल जाता है और डट के रात भर आदमी से जूझने को तैयार होता है, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्या है, गुरिल्ला युद्ध करे में, गुरिल्ला युद्ध करे में ये तो बड़ा तेज है। गुरिल्ला युद्ध करने में यह बहुत तेज होता है। गुरिल्ला युद्ध क्या होता था कि अचानक से दुश्मन पे हमला किए, मार काट के फिर अचानक से छुप गए या अचानक से गायब हो गए, वही गुरिल्ला युद्ध था कि अचानक दुश्मन पे हमला करना, फिर हमला करके अचानक से फिर कहीं छुप जाना, भाग जाना।
शिवाजी मराठा सैनिक तरी कट से काट के कटिया के पौवा में दबर जाए। शिवाजी का यहाँ पे मराठा महान शासक हमारे शिवाजी का नाम भी अगेन आ गया, ठीक है। तो उनसे भी जोड़ के इनको उड़ीस का कंपेयर कर दिए हैं महेश गोलवार सर ने। बोल रहे हैं कि शिवाजी के सैनिक तरी कट से यह निकलता है, ठीक है, और कट से जो है दुश्मन को काटता है, समझे, दुश्मन इसका हम लोग हो गए, दुश्मन को काटता है और फिर पट से जो है खटिया के पौवा में दबर जाए, मतलब कि गुरिल्ला युद्ध ही एक तरह से हो गया। रात भर तोहरा इतना तंग करतो जे खटिया छोड़ ली सुवधान पे, रात भर यह तुम्हें इतना तंग कर देंगे कि तुम्हें लगेगा कि खटिया पे सोना ही बेकार है, ठीक है, खटिया छोड़ना ही सुविधा का आप समझिए पात्र समझोगे, और कहीं दरी उरी बिछा के फिर नीचे सूतने के लिए आप जो है समझिए कि अग्रसर हो जाओगे। हिंदे ओकर अछल गदल तोहर तो खाटी आपन आर तोहे भुइयां घोलटा और ऊ भर पेट बियारी खाए के खाटी के दखल कर मौज करतो, ठीक है। बोल रहे हैं कि इसका यही काम है कि आप जो है तोहर तो खाटी आपन और तोहे भुइयां घोलटा, कि तुम्हारा अपना खाटी होते हुए भी तुमको जो है नीचे सोना पड़ेगा। भुइयां घोलटा मतलब नीचे सो, और वो भर पेट बियारी खाए कर, वो भर पेट जो है बियारी मतलब रात को खाना को बियारी कहा जाता है खोरठा में, ठीक है। तो वो रात का अपना खाना खा के जो है खाटी के दखल करके मौज करता हूँ, ठीक है। और आराम से खाटी में फिर अपना खा के अपना खटिया में घूम फिर के अपना मौज करा, क्योंकि वह पेट भर खाना खा चुका, उसका खाना आपका खून होता है, इंसानी खून होता है। आगे, अरे भाई हम इन तो मामूली आदमी हैं, अरे भाई हम सभी तो सामान्य व्यक्ति हैं। तैमूर, चुंगेज, दुरीनी, सिकंदर, गौरी, गजनी, अंग्रेज सब के केरो बाप, अरे अंग्रेज सब केरो बाप, बाबर, अकबर, शेरशाह तकरो तकरो तक तक ककरो नहीं छोड़ल हैं। देखिए यहाँ पे जितने भी समझिए कि फेमस मुस्लिम आक्रांता थे, मुस्लिम शासक थे, सबका नाम यहाँ पे लिख दिया गया है। तो लेखक का कहने का अर्थ है कि हम लोग तो आम आदमी हैं, ये बड़े बड़े बादशाहों को भी जो है उड़ीस ने नहीं छोड़ा है। देखिए सारे जो है यहाँ पे फेमस राजाओं का नाम और शक्तिशाली और सारे राजाओं का नाम यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है। एक बार से देखिए किस प्रकार से जोड़ने का कार्य किया गया है। मैं शुरू में आपको बता दिया गया है कि व्यंग्यात्मक हास्य कहानी है यह, ठीक है, जिसके माध्यम से एक, एक प्रकार से इसका, इससे आपको समझिए कि इनडायरेक्टली शिक्षा भी प्रदान करने का कार्य किया जा रहा है। आगे है कि सबके काट काट के अस्थिर कर दिले है, तो सब सबको काट काट के शांत कर दिया है। एकर सिर्फ याद से बड़का बड़का सूरवीर वीर योद्धा के दिल कांपत रहे है, ठीक है, कि सिर्फ उड़ीस का नाम सुन के बड़े बड़े सूरवीर का जो है दिल कांप जाता है। यदि हिटलर हके तो एकर संगी मखरी मुसोलिनी। और देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि यदि, यदि उड़ीस जो है खटमल जो अगर हिटलर है तो इसका जो दोस्त है मखरी यानी कि मच्छर वह मुसोलिनी है। तो अगर आपको कल को प्रश्न पूछ दे कि इस लेख में उड़ीस महात्म में उड़ीस का तुलना लेखक ने किससे किया है, ऑप्शन में हिटलर उटलर हो तो उड़ीस का जो है तुलना हिटलर से किया गया और मच्छर का जो है मुसोलिनी से किया गया है। या हिटलर और मुसोलिनी कौन थे अगर आपको नहीं पता, ठीक है, आप खोरठा के छात्र या सहायक आचार्य के तौर पर रहे और आपने इतिहास ज़्यादा नहीं पढ़ा है तो एक बार गूगल करके ज़रूर पढ़ लीजिएगा कि हिटलर और मुसोलिनी कौन थे, ठीक है। चलिए, आजकल तो हमारे भारत में हिटलर की बहुत चर्चा भी होती रहती थी, हिटलर से आप सभी अवगत होंगे। जे जे तीर गुलवीर के बौना, जे तीर गुलीवर के बौना सब छेकल हलथी, जिस तरह से गुलीवर को बौना सब छेकल थी, आपने गुलीवर की कथा जरूर सुना होगा बचपन में, गुलीवर फिल्म भी आपने देखा होगा। गुलीवर एक बार ऐसे जगह चला जाता है जहाँ बहुत छोटे छोटे लोग होते हैं, एक बार ऐसे जगह चलता है जहाँ बड़े बड़े लोग हो-, लोग होते हैं, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी था, बचपन में हमने पढ़ा था। तो जिस तरह गुलीवर को बौना सब जब बौना क्षेत्र में वो चला जाता है, ठीक है, तो जिस तरह से उसे बौना सब लोग बांध देता है, तीर धनुष मारता है, उसी तरह जिस तरह से गुलीवर को बौना सब छेकल हलथी, बांध थी, उस तरह जो है यह जो उड़ीस जो है हम लोग को छेक लेता है। सेहत तरी उड़ीस अपन छुआ चेंगर संग सूतल आदमी के धर सतवे लगत, ठीक है। उसी तरह से उड़ीस जो है चारों तरफ से घेर के अपना छुआ संग, मतलब अपने बच्चों परिवार साथ सोया हुआ, खा पी के सोया हुआ व्यक्ति को जो है सोते हुए आदमी को धर के सताने लगता है, मतलब काटने लगता है। ये ऐसन परजरंत जीव जे खाए पिए जुकुर बिंटाल भाते गिर के बिणाए दे। ये ऐसा परजरंत जीव है जो खाने पीने लायक बिंटाल भात को भी बिणाए दे हैं। लुगा फाटा में एकर लहुक दाग देख पुलिस बेकसूरों के कसूरवार मान हथकड़ी लगा दे है। अब इतना ही काट देता है और चाहे इसको आप मार उड़ दीजिए तो लुगा फटा यानी कि कपड़ों में जिसका खून का दाग जो लग जाता है, इंसानी खून का दाग, उसको देख के जो है पुलिस कसूरवार बेकसूर को भी कसूरवार मान के हथकड़ी लगा देता है, समझिए कि खून के इल्ज़ाम उस पर लग जाता है। आगे है कि ये चालाको तो कम नहीं है, यह उड़ीस जो है इसके बारे में बता रहा है कि क्लेवर भी तो कम नहीं है, चालाक भी तो कम नहीं है। जखन आपन ऊपर खतरा पहुँचल जान ले है तखन खाटी ले हेठे ओहे तरी झाँप दे है जे तरी हवाई जहाज ले सैनिक विपत्ति के समय छतरी झाँप दे दे हथिन, ठीक है। बोल रहा है कि यह चालाक भी बहुत है उड़ीस, यह यह जो उड़ीस है, यह जो खटमल है, ठीक उसी प्रकार से खतरा देखने के बाद समझिए कि खाटी से नीचे चौंक जाता है या खाटी से नीचे झाँप जा मतलब भाग जाता है, समझिए कि कूद जाता है, जैसे ठीक उसी प्रकार जैसे कि हवाई जहाज़ में जब कोई समस्या आ जाती है, इमरजेंसी आ जाती है, कुछ दिक्कत हो जाती है, तो हवा जहाज़ से सैनिक लोग जो है समझिए कि पैराशूट लगा के नीचे जिस तरह से झाँप देते हैं, जिस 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 प्रकार से कूद पड़ते हैं, उसी प्रकार से ये खटिया से समझिए कि खटमल भी कूद पड़ता है। जे आदमी के ऊपर ही क्रिया करे के ओकर लहू पानी कर दे, ठीक है। जे आदमी के ऊपर ही क्रिया करे हैं ओकर लहू पानी, जो उस आदमी पे ये पड़ जाता है, जिस आदमी को धर पड़ता है उसका लहू पहू पानी कर देता है, मतलब समझिए कि काट काट के बेहाल कर देता है। आगे है कि एक नंबर के भेदियाऊ, ये एक नंबर के भेदिया और जासूस है, यह एक नंबर का समझिए कि स्पाई है, जासूस है।
आदमी के लुगा लतरे ढुक के गोटे देह के तलाशी लेना एकर लेंगा हाथे के खेल है। कि आदमी के लुगा फटा में ढुक के यानी कि लोगों के कपड़ों में घुस के गोटे शरीर का, पूरे बदन का, पूरे शरीर का तलाशी लेना इसका लेंगा हाथ के खेल है, इसका बाएं हाथ का खेल है। भीतर महले भी, भीतर महले भीतर साइड के जनी मरद के पेशगप्ती बातचीत के सुने, ठीक है। कि भीतर महल में, भीतर महले भीतर साइड के यानी कि महल के अंदर दीवार में सट के या हस्बैंड वाइफ का पेशगप्ती बातचीत मतलब पर्सनल एक प्रकार से समझिए कि प्राइवेट कन्वर्सेशन सुनना जो है इसका एक प्रकार से काम रहे, सुनते रहे। यह से तो कहल जाए जा, जाहे जे देवालों के कान हो, और शायद इसी वजह से कहल जाता है कि दीवाल का भी कान होता है। जे कोनो सवारी से सगरे दुनिया सैर सपाटा बिन पासपोर्ट बिना भाड़ा के कर ले है, ठीक है। आगे कहा जा रहा है कि यह बिना सवारी का सगरे, सगरे दुनिया का सैर सपाटा बिना पासपोर्ट बिना भाड़ा के कर ले। लोग कपड़े में घुस जाता है, अब लोग इधर उधर हो रहे हैं तो यह भी इधर उधर हो रहा है। एकर सीट आगवे रिजर्व रहे ऐसा तो ये तकदीर वाला, इसका सीट पहले से रिजर्व होता है, ऐसा यह तकदीर वाला है। आगे है कि मुदा हमिन के जाने के चाहिए कि नुकसान के संगे ई कुछ हमनी के फायदा पहुंचा हुआ है। परंतु हम सबों को यह भी समझना चाहिए कि अभी तक तो सिर्फ इसका नुकसान बताया जा रहा था, किस प्रकार से यह मानव को मतलब मनुष्यों को, इंसानों को, हम इंसानों को परेशान करता है, लेकिन अब इसके कुछ फ़ायदा भी हैं, उसको डिस्कस करते हैं। जे रंग किसान गृहस्थ के रात रात भर जगावे रखे है, वजह से चोरी सेंधमारी के कोनो डर न रहे। जिस प्रकार से यह किसी गृहस्थ व्यक्ति को, किसी किसान को रात भर जगा के रहता है, उसके वजह से क्या होता है कि चोरी और सेंधमारी होने का जो डर होता है उसके घर में, उसका डर खत्म हो जाता है, क्योंकि यह तो जगह रहते तो एक प्रकार का गार्डिंग हो गया। पढ़ुआ छुआ सबके खातिर तो बड़ा उपकारी है। बोल रहे हैं कि पढ़ने वाले लड़कों के लिए तो यार अच्छी बात करता है, करता है उपगारू जीव है के मतलब पढ़ने लिखने जो लड़के हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए तो आर बहुत ही उपकारी जीव है। जखन छुआ पढ़ते पढ़ते झूपे लागे है तखने कले कले खट और छुआ सुतत, ठीक है। अब जी जैसे कि जैसे ही बच्चों को, जैसे जो स्टूडेंट्स है वो पढ़ रहा है, उसको जैसे ही नींद लगने लगता है उसी वक्त ये काट देता है, काट देता है तो फिर उसका नींद इस प्रकार से टूट जाता है। तरी पाठ रटे के शुरू कर दे और फिर उसके बाद वो पढ़ना चालू। माए बाप बा गुरु छुआ सबके उतना ध्यान नहीं पार हाथ जितना उड़ीस। माए बाप, माता पिता या गुरुजी टीचर्स उतना ध्यान नहीं दे पाते हैं स्टूडेंट्स पे जितना यह खटमल दे देता है। पढ़ुआ छुआ के ई तरी मेहनत कराए के काबिल बनाए वाला ई जीव है तो ये है उड़ीस, ठीक है। अब पढ़ुआ छुआ, पढ़ुआ छुआ को मेहनत करा के काबिल बनाने वाला अगर कोई जीव है तो वह जीव है कौन? उड़ीस खटमल। देखिए किस प्रकार से कोरिलेट करके समझिए कि एक प्रकार से आपको समझाया जा रहा है इसका महानता, गौरव गाथा। जे काम फौजी योद्धा से ना हो सके से काम चुटकी बजाते ई कर दी है पारे। पूछबा कैसे? बोल रहा है कि जो काम फौजी योद्धाओं से नहीं हो सकता है वह काम यह चुटकी बजाते कर दे सकता है उड़ीस। पूछो कैसे?
तो कमजोर पक्ष यदि कोनो तरी एक डेमनी नियर उड़ीस जमा करके दुश्मन के फौजी अड्डा के ऊपर दे गिराए कि हालत बलगर सबके होतन से तो जाने पारा। अगर कमज़ोर पक्ष, युद्ध में जो कमज़ोर पक्ष है वह किसी तरह से समझिए कि उड़ीस जमा करके और दुश्मन के फौजी अड्डा के ऊपर गिरा देता है, तो समझिए कि उनका किस प्रकार से हालत होता है। यह सोच के आप देखिए कि किस प्रकार की उनकी हालत खराब हो जाएगी, काट काट के पूरा खून ही चूस लेगा। जखन नींदे के नीचे मातल सिपाही सुत रहत तो रात भरी उस सब के गाते के लहू सा। इधर जो है रात भर सभी जो है दिन भर युद्ध के थकान में, युद्ध लड़ने के बाद थकान में रात भर सभी जो है योद्धा आ, सोने का कार्य कर रहे हैं, आराम फरमाने का कार्य कर रहे हैं, और उधर वो सोए रहे, इधर जो सारा उड़ीस लोग था उनका रात भर उनको काट काट के उनका सारी शरीर का पूरा लहू पूरा खून ही साफ कर देगा, एक प्रकार समझिए उनको कमज़ोर कर देगा। सोचला पर तो बड़ बात है के कि आजुक जुगे आर्थिक समस्या, बेकारी, महंगी, बोड़ परिवार और कम आमद वाला आदमी खातिर जनमरवा साबित हो रहा है। ठीक है, बोल रहे हैं कि सोचला पर तो बड़ बात है, कि सोचने पे ये बहुत बड़ा बात है। आज के युग में जो आर्थिक समस्या है, बेकारी है, महंगाई है, या बोड़ परिवार और कम आमद वाला आदमी खातिर जनमरवा साबित हो रहा है। ठीक है, यह क्या है कि बोड़ परिवार मीन्स अमीर नहीं, बोड़ परिवार मीन्स जिसका परिवार ज़्यादा है, इसमें जिसके परिवार में खाने वाले लोग ज़्यादा हैं और जिसका आमदनी कम है, वैसे व्यक्ति के खातिर यह जनमरवा साबित होता है। ठीक है, कि एक तो उस बेचारा को पहले की मतलब कि समझिए कि इनफ इंग्रेडिएंट्स नहीं मिल रहा है, इन, इनफ मतलब न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहा है उसको, जितना पोषक तत्व चाहिए उतना नहीं मिल पा रहा, ऊपर से खून काट के और खून खींच ले रहा है व्यक्ति का। ठीक है, तो वो बोल रहे हैं कि उस प्रकार के व्यक्तियों के लिए एक प्रकार से जनमरवा यह साबित हो सकता है। सबे चाहत कम खर्च, जेकर से कुलाए के चलवे पारता, मुदा हमीन तो समाज के आदमी हैं। ठीक है, सभी चाहते हैं कि कम खर्च हो। ठीक है, सभी चाहते हैं कि कम खर्च हो जिससे कुल का मतलब कुला में कुल को चला सके, अपने फैमिली को चला सके, जेकर से कुलाए के चलवे पारते हैं। सभी चाहते हैं कि कम खर्च हो, अपने कुल को चला लें, मुदा हमीन तो समाज के आदमी हैं। पर अब लेखक अपने पर है, लेकिन हम तो सामाजिक आदमी हैं। चार गो जोर नार, दू गो से दोस्ती, दस गो से जान पहचान, कि चार गो लोगों से मेरा जो जोर नार है, बातचीत है, तो दो से दोस्ती है, तो दस गो से जान पहचान है। फिर तकर आवा जावा लगल रहे। चूँकि मैं लेखक हूँ, लेखक बोल रहे हैं महेश गोलवार सर, कि चूँकि मैं लेखक हूँ तो मेरे घर में लोगों का आना जाना लगा रहता है। ठीक है, चहल पहल बनी रहती है। एकर से बाज के रहा मुश्किल बात है। कोई भी पब्लिक फिगर व्यक्ति होता है, ठीक है, उसकी प्राइवेट लाइफ बहुत ज़्यादा रह नहीं पाती, क्योंकि उसकी लाइफ लगभग पब्लिक हो जाती है। ठीक है, तो वही बोले कि इससे बच के रहना तो मुश्किल है। ककरो कैसे कहल जाए बा मना करल जाए कि हमर घर ना आवा। आप किसी व्यक्ति को यह मना भी नहीं कर सकते हैं, आप किसी को यह भी ना कह सकते हैं कि मेरा घर मत आओ।
ऐसने संकटे उड़ीस हमिन के मदद कर सके, ऐसा संकट में उड़ीस ही जो है हम लोगों का मदद कर सकते हैं, यानी कि लेखक बोल रहे हैं कि हम लोग का मदद कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं कि पहुँचल पहुना के उड़ीस वाला खाटी देश होता है, कि जो भी पहुना अब तुम्हारे घर आता है, ठीक है, उसको उस खाटी पे सुता दो जिस खाटी में उड़ीस हो। फिर देखा एक रात तो कोनो तरी दूसरे दिन पहुंचा उड़ीसे के डरे फाँक फाँक। एक दिन तो फिर देखो कि किस किसी प्रकार एक दिन तो बिता लेगा, लेकिन अगला दिन भाग जाएगा अपना घर। फिर कोई पोता जे वो घर बाटे हुलकहूँ के विचार आनत से तो ढेर दूर एक बात। फिर उसके बाद उसका उतना कुब्बत कि वह फिर से दोबारा लौट के उस घर तरफ आने या घर तरफ हुलकने का भी समझिए कि विचार कर पाए, यह बहुत दूर की बात है। उसी प्रकार से अब देखते हैं आगे क्या है। तो मैंने एगो बात मैंने खुटखुटी रह जाए कि, अब देखिए लास्ट पैराग्राफ है, यहाँ पे क्या बोल रहे लेखक कि परंतु फिर भी एक बात का मेरा मन में विचार रह जाता है, खुटखुटी रह जाता है कि क्या गांधी जी के उड़ीस तो जरूर कहियो काट ले होते, कि गांधी जी के भी उड़ीस बहुत जरूर ही किसी न किसी दिन काटा होगा, क्योंकि गांधी जी के समय भी यह भी जीवित थे, ठीक है, समकक्ष थे। फिर वो हिंसा से भिन्न कैसे रहा, परंतु फिर भी जो है गांधी जी हिंसा से दूर कैसे रहे, ये बात तो उनखरे से पूछ सका है, यह बात तो उन्हीं से पूछ सकते हैं। तभी अनुमान करल जाए कि गांधी जी उड़ीस के दांत सहत सहत अपने से अपने के उड़ीस प्रूफ बना ले होता। फिर बोल रहे हैं कि ऐसा अनुमान लगा जा सकता है कि गांधी जी जो है उड़ीस के दांत सहते सहते, मतलब उड़ीस के काट सहते सहते अपने आप को उड़ीस प्रूफ बना लिए होंगे। जैसे बुलेट प्रूफ होता है जिसमें गोली नहीं लगती पड़ने के बाद, उस तरह गांधी जो उड़ीस प्रूफ हो गए थे कि उड़ीस अब काटता था तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ता था। तैसने फिर विनोबा जी आपन लहू छठवां भाग उड़ीस के चूसे देवेल देवेल पर उनकर मने ई बात जरूर जागल हेतै कि गरीब जनता के बाँचे खा चाहती रे आदमी के आपन जमीन के छठवां भाग कर मालिकाना हक छोड़ देना झुनझुना दरकरा दरकार है। देखिए यहाँ पे क्या व्यंग कर रहे हैं कि उसी प्रकार से विनोबा जी, ठीक है, को भी जो है आपन लहू के छठवां भाग, अपना खून का छठवां भाग उड़ीस के चूसे देवल परे, उड़ीस को चूसने देने पे, मतलब कि उसका शरीर का, उनका शरीर का छठवां भाग जो उड़ीस चूस लिया था, उस पे उनका मन में यह बात जरूर आया होगा, उसी वक्त इनका मन में यह बात जगा होगा कि गरीब जनता के बाचे खातिर, गरीब जनता को बचने के लिए आदमी के अपन जमीन के छठवां भाग, व्यक्ति को अपने ज़मीन का छठवां भाग कर मालकिना हक छोड़ के उसका मालिकाना हक छोड़ देना झुनझुना दरकार है। झुनझुना मीन्स होता है अति आवश्यक, समझिए कि एक प्रकार से जरूरत है। और देखिए किस प्रकार से यह पूरा लेख जो पॉलिटिकल हो गया या फिर आपको सब समझिए कि क्षेत्रीय हो गया, इसमें कितनी छोटी जगह से शुरू करके कितनी बड़ी जगह तक पहुंचा दी गई और समस्त विश्व का विश्व का उस दौरान का समसामयिकी जो था इसमें लेखक महेश गोलवार सर ने ऐड कर लिया। कैसी लगी आपको यह बेहतरीन लेख, जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। कोई शब्द कोई सेंटेंस नहीं समझ में आएगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अब आइए इस लेख से संबंधित हम कुछ महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर देख लेते हैं।
तो दोस्तों, इस लेख से संबंधित जो मैंने कुछ प्रश्न बनाए उनमें सबसे पहला प्रश्न है कि महेश गोलवार के जन्म कब भेल रहे। उससे पहले मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करा दूं, Study4Goals App पे उपलब्ध सहायक आचार्य 1 टू 5 को टारगेट करते हुए कोर्स, तो पेपर 2 खोरठा को टारगेट करते हुए एक सेपरेट कोर्स है 149 में, और पेपर 3 को टारगेट करते हुए भी एक सेपरेट कोर्स है 249 में। और इन दोनों कोर्स को पेपर 1 के साथ मर्ज करके समझिए कि 299 में एक कोर्स अवेलेबल है, जिसके बारे में मैंने इस वीडियो के शुरू में ही बताया था। चलिए अब देखते हैं आज का यह प्रश्न। Study4Goals App download कर लीजिए, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन विजिट कर लीजिए या Study4Goals का ऑफिस में कॉल कर लीजिएगा। ऑफिस का नंबर यहाँ पे है और सारी जानकारियाँ उनसे ले लीजिएगा। उसके बाद कोर्स के साथ जुड़ जाइएगा, Telegram विजिट कर लीजिएगा। चलिए पहला प्रश्न क्या है कि महेश गोलवार के जन्म भेल रहे। ऑप्शन है 1 फरवरी 1911, 15 सितंबर 1967, 9 फरवरी 1978 या 2 सितंबर 1952। ठीक है, तो इनका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर 1 फरवरी 1911 को वर्तमान रामगढ़ जिला के गोला क्षेत्र में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट दूसरे प्रश्न पे आते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है कि महेश गोलवार के मृत्यु भेल रहे। महेश गोलवार सर के मृत्यु कब हुआ था? तो महेश गोलवार सर का मृत्यु हुआ था 3 अगस्त 1996 को, अभी अभी मैंने आपको इसी क्लास में बताया। नेक्स्ट तीसरा प्रश्न है कि महेश गोलवार, अ, महेश गोलवार गोला हाई स्कूल से, ठीक है, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा होगा, महेश गोलवार गोला हाई स्कूल से रिटायर भेल। पूछ रहा है कि महेश गोलवार सर रिटायर, आपको यह भी पूछा जा सकता है कि कहाँ से रिटायर हुए थे, तो गोला हाई स्कूल से हुए थे। कब हुए थे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन हैं, इसमें आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। चलिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, 1947 में यह रिटायर कर गए थे। चलिए नेक्स्ट चौथा प्रश्न है, इस दौरान जब मैं आपको कर रहा हूँ आप फट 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 कमेंट भी करते चलिए, ठीक है, अन्यथा मैं बता ही रहा हूँ। चौथा प्रश्न है कि उड़ीस महात्म कैसन रचना, उड़ीस महात्म किस प्रकार की रचना है? तो यह एक प्रकार की लेख है। अब जो आपको खोरठा गद्य पद्य संग्रह पढ़नी है, ठीक है, आपको उत्पाद सिपाही में भी इसकी कुछ कहानियाँ पढ़नी है, झारखंड पुलिस में भी इसकी कहानियाँ पढ़नी है, बाकी सारी चीज़ जो इसमें संस्करण वगैरह जीवनी वगैरह है सब कुछ, मतलब पूरा किताब ही समझिए, पोएम छोड़ के आपको समझिए कि सहायक आचार्य 1 टू 5 में और 10+2 Stenographer वाले, अ, जॉब में, ठीक है, उसके सिलेबस में मेंशन है, तो वहाँ पे पढ़नी है। वहाँ पे आप देखोगे कि 3 लेख है, जिसमें से यह दूसरी लेख है महेश गोलवार सर की लेख है यह उड़ीस महात्म। ठीक है, चलिए पूछेगा किस बुक में प्रकाशित है, खोरठा गद्य पद्य संग्रह में प्रकाशित है। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न, उड़ीस महात्म लेख के रचनाकार कौन है? तो रचनाकार कौन है? महेश गोलवार सर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट उसके बाद छठा प्रश्न देखेंगे। छठा प्रश्न क्या है कि उड़ीस महात्म कौन किताबें इंजरायल है? तो उड़ीस महात्म अभी मैंने बताया खोरठा गद्य पद्य संग्रह पुस्तक में प्रकाशित है। नेक्स्ट सातवां प्रश्न आपके समझ क्या है कि खोरठा गद्य पद्य संग्रह किताब के प्रधान संपादक कौन है? यदि आपको पूछे कि खोरठा गद्य पद्य संग्रह जो किताब है, देखिए पुस्तक, आप देखिए कोई भी पुस्तक को खोरठा का, जैसे सीजीएल का प्रिपरेशन करो, झारखंड सचिवालय, झारखंड दरोगा, झारखंड उत्पाद सिपाही, ठीक है, आईआरबी, या फिर सहायक आचार्य Stenographer, किसी भी जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हो और कोई भी किताब आप पढ़ रहे हैं, कोई भी कहानी पढ़ रहे हैं, उसके साथ मेरा नाम जोड़ के सर्च करें, यूट्यूब पे मिलेगा। ठीक है, आप यूट्यूब पे सर्च करिए पुस्तक खोरठा पुस्तक परिचय by सुभाष वर्मा सर या फिर खोरठा लेखक परिचय by सुभाष वर्मा सर, सारे खोरठा के लेखकों और सारे पुस्तकों संबंधित डिटेल जानकारी आ जाएंगी जो परीक्षाओं में पूछी जाती है। अब यहाँ पर क्या पूछा रहा है कि खोरठा गद्य पद्य संग्रह किताब के प्रधान संपादक कौन थे? तो खोरठा गद्य पद्य संग्रह जो पुस्तक है उसके प्रधान संपादक डॉक्टर ए के झा थे और कार्यकारी संपादक जो थे वह शिवनाथ परमाणिक सर थे। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि हाल ही में शिवनाथ परमाणिक सर मृत्यु को प्राप्त हो गए, इनकी मृत्यु तिथि क्या है। चलिए नेक्स्ट आठवां प्रश्न आपके समक्ष है कि उड़ीस के आर नाम लागे, उड़ीस को, उड़ीस का और कौन कौन नाम इस कहानी में मेंशन है? तो खटमल भी मेंशन है, मकतून सैया कीट भी मेंशन है, छार बग भी है, तो सब ऑल ऑफ the above यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नौवां प्रश्न आपके समक्ष है कि उड़ीस महातम लेखे हिटलर और मुसोलिनी के केकर से तुलना करल गेलै, कि उड़ीस महातम लेख में हिटलर और मुसोलिनी से केकर तुलना करल गेलै है। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? उड़ीस का तुलना किया गया हिटलर से और मखरी यानी कि मच्छर का तुलना किया गया मुसोलिनी से। ठीक है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ मैं बता दूं कि अगर आप झारखंड के जे मतलब JPSC और JSSC किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारी सबसे हिट पुस्तक है यह झारखंड सामान्य ज्ञान की पुस्तक। इसका खास बात क्या था, यह पूरा आउट ऑफ स्टॉक है, इसके दूसरी बार हमने छपने के लिए भेज दिया है। एक बार पिछला बार जितना भी तीन चार हज़ार छपा था सब बिक गया। अब देखिए इसमें खास बात क्या था इसके बिकने की वजह, यह जो पुस्तक है झारखंड सामान्य ज्ञान का, इसमें पचास प्रैक्टिस सेट है झारखंड सामान्य ज्ञान के, हर प्रैक्टिस सेट में चालीस क्वेश्चन है। उसके अलावा क्या था, तो आज तक, आज तक झारखंड में जितने भी एग्जामिनेशन हुए, चाहे वह JPSC के हो JSSC के हो, हर एग्जाम में जो झारखंड से संबंधित प्रश्न पूछा गया था वह सारे एग्जामिनेशन का प्रीवियस ईयर इस एक पुस्तक में एडेड है। ठीक है, इसीलिए यह पुस्तक इतनी चली। और अभी जो इसका अपडेटेड पार्ट आ रहा है, इसमें अभी रिसेंटली जो जे JPSC हुआ है या फिर JSSC CGL अट्ठाईस तारीख वाला जो रद्द हो गया, ठीक है, दूसरा चार तारीख वाला हुआ नहीं, अट्ठाईस तारीख वाला हुआ, तो उस दिन का क्वेश्चन और समझिए कि JPSC अभी जो PT हुआ है इसका क्वेश्चन और जितने भी रिसेंटली एग्जामिनेशन हुए सबका प्रीवियस ईयर ऐड कर दिया गया, पचास प्रैक्टिस सेट भी अच्छे से अपडेट कर दिया गया। तो यह, यह पुस्तक अगर आपने अभी तक नहीं लिया है और झारखंड की तैयारी में आप, तो इस पुस्तक से आप जरूर जुड़ें, बुक शॉप में विजिट करें, अगर नहीं मिलता तो Study4Goals app पे ढूंढें, यह पुस्तक आपको मिल जाएगा। उसी प्रकार से झारखंड कांस्टेबल पेपर टू का भी पच्चीस फुल लेंथ टेस्ट वाला कोर्स अवेलेबल है Study4Goals app पे। उसी तरह जो है अभी आप छात्रों ने कहा था, मेरे पिछले वीडियो में कमेंट आया था कि जैसे इस, इस कोर्स के बारे में जब मैंने बताया था कि सहायक आचार्य सिक्स टू एट जो कि जैसे, जैसे झारखंड सचिवालय से इसका सिलेबस मैच, मैच करता है, तो इसका बंडल कोर्स था। तो बहुत लोगों का कहना था कि सर सहायक आचार्य वन टू फाइव का भी एक बंडल कोर्स बना दीजिए पेपर वन टू थ्री का, तो वह बना दिया गया Study4Goals app पे, ये इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा या फिर ऑफिस में आप कॉल कर लीजिएगा। उसी प्रकार से झारखंड सचिवालय के लिए भी सफलता का बंडल अवेलेबल है Study4Goals app, app पे। अब चलिए दसवां प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न क्या है, उड़ीस होवे।
तो उड़ीस छौगोड़वा, देखिए इस कहानी के माध्यम से कि उड़ीस क्या होता है, तो उड़ीस छौगोड़वा होता है, चेपटा होता है, दो सूंड वाला होता है, काला बादामी रंग के होता है, लंका टापू से इसका आकार को जो कंपेरिजन किया गया था, इसका all of the above option number D सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट ग्यारहवां प्रश्न है, ग्यारहवां प्रश्न क्या है कि उड़ीस के डेरा है, उड़ीस का डेरा रहता है तो खटिया, मचिया, पलंग, बेंच, कुर्सी, केवाड़, चौखट सब इसका जो है उड़ीस का डेरा बतलाया गया है इस लेख में। नेक्स्ट प्रश्न है कि नीचे दियल कौन लेखे राणा हमीर सिंह के नाम आए, ठीक है, नीचे मतलब यहाँ पे जो जिन लेखों का नाम दिया गया है, ठीक है, उस उनमें से किस लेख में राणा हमीर का नाम आया, तो राणा हमीर का नाम उड़ीस महात्मा में आया। परपन सर्टिफिकेट इससे पहले मैंने आपको पढ़ा दिया है और नेक्स्ट क्लास इसी पे आएगी, खोरठा एगो स्वतंत्र समृद्ध भाषा, ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट तेरहवां प्रश्न आपके समझ क्या है, तेरहवां प्रश्न है कि गुसल खाना के अर्थ क्या क्या है। बहुत बार क्या होता है कि खोरठा का जो शब्द होते हैं, हालांकि ये खोरठा शब्द तो है नहीं गुसल खाना, लेकिन जो शब्द होते हैं लेख में, कहानियों में, नाटक में, ठीक है, जो भी आपको खंडकाव्य में, कविताओं में जो पढ़ना होता है, तो उसके अर्थ भी पूछ लिए जाते हैं। तो गुसल खाना का अर्थ क्या होता है, तो गुसल खाना का अर्थ होता है स्नान घर, ठीक है, बाथरूम, नहाने वाला घर को गुसल खाना कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट चौदहवां प्रश्न है कि खोरठा गद्य पद्य संग्रह के पहल संस्करण आयल रहे। खोरठा गद्य पद्य संग्रह जो पुस्तक है इसका पहल संस्करण कब आया था आपसे पूछा जा रहा था, इसका पहल संस्करण आया था उन्नीस सौ नवासी में। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। और उसके बाद देखते हैं हम आज का क्वेश्चन ऑफ the day, जिस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देनी होती है। तो आज का क्वेश्चन ऑफ the day आपके समझ क्या है दोस्तों कि उड़ीस महात्म रचना है, उड़ीस महात्म किस मतलब जो रचना है यह किस प्रकार की है, क्या इसमें हंसी मजाक को दर्शाया गया, क्या हंसी है, क्या यह फिंगाठी व्यंग्यात्मक है, क्या यह ज्ञान ज्ञानवर्धक रचना है, या फिर उपरोक्त सभी, क्या ये सारी चीज़ें इसमें कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बताइएगा इस प्रश्न का उत्तर। बाकी यह जब पीडीएफ मिलेगा तो यहाँ पर सारे प्रश्नों का उत्तर दे दिया गया है। और एक बार फिर ब्रीफ कर दूँ, सहायक आचार्य वन टू फाइव का, पेपर टू का, पेपर थ्री का सेपरेट सेपरेट कोर्स भी है और बंडल कोर्स भी है। उसी प्रकार से झारखंड कांस्टेबल का भी preparation Study4Goals app पे कराया जा रहा है। तो इस सारी चीज़ें के लिए जो है एक कॉमन रास्ता है, सारे रास्ते एक ही जगह जाती हैं Study4Goals app पे, ठीक है। Study4Goals app app download करके जो स्टोर सेक्शन में जाके खुद चेक कर लीजिए कि क्या क्या आपके काम के कोर्स अवेलेबल है। और ज़्यादा जानकारी के लिए जो है आप कॉल कर लीजिएगा, नंबर है eight nine eight six double seven two seven double three, ठीक है। इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा ऑफिस में, वो सारी जानकारियाँ आपको दे देंगे। बाद बाकी जो है Telegram आपको ज्वाइन कर लेना है। Telegram में खोरठा का एक सेपरेट ग्रुप है और मिसलेनियस का भी एक सेपरेट ग्रुप है। दोनों चैनल को मैं स्वयं हैंडल करता हूँ और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे रेगुलर शेयर की जाती है। तो Telegram ज्वाइन करके रखना। आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन भेंट कर लीजिएगा, वहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम, मेरा Telegram, Study4Goals का इंस्टाग्राम, Telegram इत्यादि का लिंक मिल जाएगा। अदर चैनल्स, यूट्यूब चैनल्स का लिंक मिल जाएगा। बाद बाकी वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दें, एटलीस्ट व्हाट्सएप में स्टेटस लगाएं और पाँच अपने व्हाट्सएप के अपने क्लोज दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। बाद बाकी वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए वंस अगेन आप सभी लोगों को thank you. Video like करना है भी मैंने बता दिया, शेयर करना है बता दिया है। एक और बात मैं बता दूं कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड, जय झारखंड, जय भारत।